गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये वीडियो क्लास थ्री के बच्चों के लिए है। आज हम लोग चैप्टर थ्री का Crash Course करेंगे जो हमारे Mental Maths बुक का है। बच्चों, चैप्टर थ्री एडिशन था आपका, और एडिशन में कुछ टॉपिक्स हैं जिनको हम समझेंगे और जानेंगे। फर्स्ट टॉपिक है आपका addition of two and three digit numbers in three digit. यहाँ पे टू एंड थ्री नंबर्स मतलब कि थ्री डिजिट का दो नंबर भी हो सकता है और थ्री नंबर भी हो सकता है, तो उसका आपको एडिशन करना है, ठीक है, ऐड करना है। सेकंड है एडिशन पैटर्न। एडिशन पैटर्न में आपका क्या आता है कि किस तरीके से आप ऐड कर सकते हो बिना उसका रफ किए हुए, ठीक है, आप उसको बिना रफ किए हुए ऐड कर सकते हो, वो आपको एडिशन पैटर्न में बताया जाएगा। थर्ड है आपका addition of four digit number without carry over. यहाँ पे बिना कैरी वाला आपको फोर डिजिट का एडिशन पढ़ना है। नेक्स्ट है addition of four digit number without carry over. यहाँ कैरी के साथ वाला आपको एडिशन पढ़ना है। जो हम लोग क्या करते हैं, कैरी को आगे ट्रांसफ़र करते हैं नेक्स्ट नंबर पे, जो आपका कैरी ओवर में आता है विथ कैरी ओवर। और नेक्स्ट है आपका add and compare the numbers. यहाँ ऐड करना है, उसके बाद जो आपका आंसर आएगा, दो अगर कंपेयर की बात किया जाए तो दो चीज़ को हम लोग कंपेयर करते हैं ना, तो यहाँ पे ऐड में भी दो नंबर होगा, दो नंबर को आपको कंपेयर करना है, उसके बाद साइन का यूज करना है। लास्ट है आपका वर्ड प्रॉब्लम। वर्ड प्रॉब्लम आप जानते हो, जहाँ हम लोग स्टेटमेंट से मैथ्स को सॉल्व करते हैं। अब चलिए इसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ कॉपी वर्क देखते हैं ताकि आपको हर टॉपिक क्लियर हो जाए। फर्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हो ऐड द फॉलोइंग। यहाँ आप देख रहे हो यहाँ टू नंबर है और यहाँ थ्री नंबर है, वन नंबर, टू नंबर और यहाँ वन टू थ्री। तो इसी तरीके से ऐड आएगा आपको और आपको ऐड करना है, ठीक है। तो ये नंबर आप देख रहे हो वन हंड्रेड एटी फोर और टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन, तो सेवन और फोर हो गया हमारा इलेवन, इलेवन का वन, कैरी वन एट के पास चला गया जो नाइन बन गया, नाइन और टू इलेवन का वन, वन और वन क्या हो गया टू हो गया, और टू यहाँ है तो फोर हो गया, ठीक है? इसी तरीके से हम सारे को करेंगे। वन हंड्रेड सिक्स और वन हंड्रेड नाइन्टी एट है तो इसका हो जाएगा हमारा three hundred four, seven hundred fifty four और नाइन हंड्रेड सिक्सटी नाइन का one thousand seven hundred twenty three. अब नेक्स्ट आप देख रहे हो जहाँ डी नंबर है, थ्री नंबर्स को ऐड करना है हमको, तो सिक्स हंड्रेड फिफ्टी फोर है, टू हंड्रेड फोर्टी नाइन है और फोर हंड्रेड थर्टी वन है। तो इसको हम लोगों ने ऐड किया फोर नाइन थर्टीन, थर्टीन और वन फोर्टीन, फोर्टीन का फोर, कैरी वन चला गया फाइव के पास, तो ये सिक्स बन गया। तो सिक्स और फोर हो गया टेन, टेन और थ्री थर्टीन, थर्टीन का थ्री, कैरी वन फिर से चला गया यहाँ सिक्स के पास, तो ये सेवन बन गया, सेवन और टू नाइन, नाइन और फोर थर्टीन, ठीक है। उसी तरीके से इन सबको भी देखेंगे, seven hundred sixty eight, two hundred forty two और थ्री हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, हमारा आंसर आया one thousand three hundred sixty six. Next आप देख सकते हो three hundred seventy eight, five hundred thirty four, eight hundred twenty six, जिसका हमारा आंसर आया one thousand seven hundred thirty eight. अब आप नेक्स्ट देखोगे एट द फॉलोइंग, ये आपका पैटर्न बेस है, किस तरीके से हम लोग बिना रफ किए हुए नंबर को ऐड करते हैं वो आपको देखना है यहाँ, ठीक है। ए नंबर आप देख रहे हो फाइव थ्री थ्री है, ठीक है, यहाँ टू फोर थ्री है, तो इसको हम लोग को कैसे ऐड करना है, तो आप देख रहे हो यहाँ पे कि ये जो नंबर था लास्ट वाला उसको लास्ट से हम लोगों ने ज्वाइंट किया, सेकंड को सेकंड से और फर्स्ट को फर्स्ट से। उसी तरीके से ऐड भी किया हम लोगों ने, तो three three six three four seven five two seven, ठीक है। नेक्स्ट आप देखोगे आपका क्लियर हो जाएगा नाइन जीरो नाइन जीरो और फोर फोर थ्री सिक्स नाइन, ठीक है। इसी तरीके से हम लोगों ने बाकी को भी किया है, फोर हंड्रेड एटी थ्री और वन हंड्रेड फाइव, इसका हमारा आएगा five hundred eighty eight, nine hundred eighty six और थर्टीन, इसको करने पे आएगा nine hundred ninety nine, six hundred seven और वन हंड्रेड एटी टू, इसका हमारा आएगा सेवन हंड्रेड एटी नाइन। अब नेक्स्ट आप देखोगे add and look for the pattern, किस तरीके से यहाँ बोला गया है ऐड करने के लिए, उस आ, बाकी को हम लोग को उसी तरीके से करना है। ए नंबर आप देख रहे हो क्या है, eight hundred eighty eight plus one, तो प्लस वन बोला तो एट को हम वन बढ़ा देंगे वंस के प्लेस पे जाकर, तो हमारा हो गया एट हंड्रेड एटी नाइन, ठीक है। वैसे भी एट हंड्रेड एटी एट में वन ऐड करेंगे तो one eight hundred eighty nine आएगा। नेक्स्ट है हमारा एट हंड्रेड एटी एट में टेन ऐड करना है, तो यहाँ हम लोग को टेंस के प्लेस पे जाना है, तो वंस टेंस, टेंस के प्लेस पे एट था, यहाँ हम लोग वन बढ़ा देंगे तो यहाँ नाइन हो गया, ठीक है, एट हंड्रेड नाइन्टी एट।
उसके बाद हंड्रेड करना है तो हंड्रेड के प्लेस पे जाएंगे, वंस टेंस हंड्रेड, हंड्रेड के प्लेस पे भी एट है यहाँ, तो एट और वन नाइन हो गया, तो इसका हो गया नाइन हंड्रेड एटी एट। उसी तरीके से बी और सी भी है, four hundred thirty five plus one, five को वन बढ़ा देंगे सिक्स हो जाएगा, four hundred thirty six, four hundred thirty five plus ten, three के प्लेस को वन बढ़ा देंगे तो फोर हो गया यहाँ फोर हंड्रेड फोर्टी फाइव। और नेक्स्ट है जहाँ हम लोग हंड्रेड मतलब फोर के प्लेस को वन बढ़ाएंगे तो यहाँ आ गया फाइव हंड्रेड थर्टी फाइव। सी में three hundred forty six plus one, three hundred forty seven, three hundred forty six plus ten, three hundred fifty six, three hundred forty six plus hundred, four hundred forty six. Next question देखते हैं जहाँ है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ आप देखोगे तो एक तरीके से ये नंबर को क्या करना है, आपको इक्वल करना है, दोनों साइड के नंबर को इक्वल करना है, ये आपका क्वेश्चन है। तो यहाँ आप देखोगे if three hundred eight plus one hundred forty one equal to four hundred forty nine, अगर थ्री हंड्रेड एट और वन हंड्रेड फोर्टी वन को ऐड करते हैं तो फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन आता है। Then one hundred forty one plus three hundred equals what, यहाँ कुछ नहीं था तो इसलिए मैंने यहाँ व्हाट का यूज किया। तो यहाँ सेम नंबर मैंने फिल किया, आप देख सकते हो। क्यों किया, क्योंकि बस नंबर को चेंज कर दिया गया है, फर्स्ट नंबर को सेकंड में लिखा गया और सेकंड नंबर को फर्स्ट में लिखा गया, लेकिन नंबर तो सेम है ना, three hundred eight, three hundred eight, one hundred forty one, one hundred forty one, तो आंसर भी तो इसका सेम ही आएगा, इसलिए हम लोगों ने फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन लिखा। और इसको मैंने यहाँ सॉल्व भी करके आपको दिखाया ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। थ्री हंड्रेड एट और वन हंड्रेड फोर्टी वन, फिर हम लोगों ने क्या किया, वन हंड्रेड फोर्टी वन और थ्री हंड्रेड एट को चेंज कर दिया स्टेप वाइज, तो यहाँ फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन ही आया। उसी तरीके से बच्चों इन सबको भी करना है, सेवेंटी एट ट्वेल्व फोर्टी, तो one hundred thirty, then forty seventy eight twelve, तो इक्वल्स वन हंड्रेड थर्टी। यहाँ भी आप देखोगे forty forty seventy eight seventy eight twelve twelve, ठीक है। सी आप देख रहे हो, if four hundred fifty six plus two hundred ninety seven plus one hundred eighty equal nine hundred thirty three, then four hundred fifty six plus one hundred eighty plus two hundred ninety seven equal nine hundred thirty three. यहाँ आप भी सेम देख सकते हो, four hundred fifty six, one hundred eighty, two hundred ninety seven, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो है आपका add the following without regrouping. Regrouping मतलब विदाउट कैरी ओवर है, यहाँ पे कैरी आगे ट्रांसफर नहीं होगा। चलिए देख लेते हैं, four two six six three nine four three seven six two eight. आप यहाँ देख रहे हो यहाँ कैरी का कोई भी यूज नहीं है, ठीक है।
उसी तरीके से इनको भी करना है five thousand nine hundred sixty four और फोर थाउजेंड ट्वेंटी थ्री को, तो इसका हमारा आंसर आ गया nine thousand nine hundred eighty seven. C में आप देख रहे हो यहाँ फोर डिजिट का थ्री नंबर है, three thousand two hundred sixty three, three thousand four hundred thirty, one thousand two hundred two, जिसका हमारा आंसर आया seven thousand eight hundred ninety five. Next है five thousand sixteen, one thousand two hundred eleven, three thousand two hundred ten, इसका हमारा आंसर आया nine thousand four hundred thirty seven. अब आप नेक्स्ट देख सकते हो add the following with regrouping. Regrouping मतलब कैरी ओवर करना है, यहाँ पे कैरी ट्रांसफ़र करना है आगे। ये देखोगे आप, इससे पता चलेगा सेवन टू नाइन, यहाँ कोई कैरी नहीं है। यहाँ आप देखोगे नाइन फाइव फोर्टीन, फोर्टीन का क्या लिखा हम लोगों ने फोर, और कैरी वन एट के पास चला गया तो नाइन ये बन गया, तो नाइन और फोर थर्टीन का थ्री, कैरी वन चला गया फाइव के पास तो सिक्स और थ्री हो गया नाइन। उसी तरीके से इन सबको भी आपको करना है। जो क्वेश्चन है सिक्स थाउजेंड सेवेंटी फाइव और one thousand five hundred sixty five, इसका हमारा आंसर आ गया seven thousand six hundred forty. C आप देखोगे three thousand six hundred eighty two, one thousand seven hundred five, one thousand eighteen, इसका हमारा आंसर आया six thousand four hundred five. D आप देख रहे हो two thousand six, two thousand three hundred fifty seven, four thousand seven hundred ninety, इसका आगा आएगा आपका nine thousand one hundred fifty three. दो क्वेश्चन और है आपका, इसको भी हम लोग देखेंगे। Put less than, greater than और equal to sign in the boxes. यहाँ पे लेस देन, ग्रेटर देन और इक्वल टू साइन डालना है आपको, आंसर को कंपेयर करना है, ठीक है। ए है आपका six thousand one hundred thirty five plus ten और यहाँ है six thousand one hundred thirty five plus one. आप यहाँ देख रहे हो कि ये दोनों नंबर तो सेम है, बट जो इसमें ऐड किया गया है उसमें चेंजिंग है। यहाँ टेन है और यहाँ वन है, तो बच्चों टेन ज़्यादा होता है या फिर वन? टेन, मतलब साइन इस साइड जाएगा क्योंकि ये नंबर बड़ा है। इसमें टेन ऐड किया जा रहा है और इसमें वन ऐड किया जा रहा है, तो जिस साइड ज़्यादा ऐड किया जाएगा तो वो नंबर बड़ा हो जाएगा। उसी तरीके से आप यहाँ देख रहे हो, यहाँ भी सेम नंबर है दोनों साइड और यहाँ दोनों साइड टेन ही ऐड किया गया है, तो मतलब दोनों साइड का नंबर इक्वल है, इसलिए यहाँ इक्वल का साइन है। सी में सेम नंबर बट यहाँ प्लस और यहाँ सॉरी यहाँ प्लस वन और यहाँ हंड्रेड, तो हंड्रेड बड़ा है इसलिए हंड्रेड की तरफ साइन है। नेक्स्ट में यहाँ टेन है और यहाँ हंड्रेड है, तो टेन और हंड्रेड में बड़ा होता है हंड्रेड, इसलिए हंड्रेड की तरफ साइन है, ठीक है, और ये नंबर बड़ा है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आप देख लो, जो आपका वर्ड प्रॉब्लम है, एक क्वेश्चन है आपका, Siya purchase a mixer grinder for rupees two thousand twenty five. Siya एक मिक्सर ग्राइंडर परचेज करती है जिसका प्राइस टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव है and an iron for rupees one thousand nine hundred fifty six और आयरन जो है वो परचेज करती है one thousand nine hundred fifty six में। How much did she spend in all, दोनों चीज़ में वो कितना खर्च की है वो आपको निकालना है। तो यहाँ हम लोगों ने लिखा a mixer grinder equal rupees two thousand twenty five and iron rupees one thousand nine hundred fifty six. दोनों को ऐड किया तो हमारा आया three thousand nine hundred eighty one. तो यहाँ हम लोगों ने लिखा three thousand nine hundred eighty one spend by Siya. Siya के द्वारा कितना खर्च किया गया? Three thousand nine hundred eighty one. Last question है, उसको भी हम लोग देख लेते हैं। यहाँ आप देख रहे हो a company manufactured one thousand seven hundred sorry one thousand seventy five cars in the first year and two thousand one hundred thirty one cars in the second year. एक कंपनी जो है वो one thousand seven seventy five car first year में बनाती है और सेकेंड ईयर में two thousand one hundred thirty one. How many cars did the company manufacture in two year, दोनों साल में कंपनी जो है वो कितना कार बना चुकी है। तो यहाँ आप देख रहे हो cars manufacture in first year one thousand seventy five, cars manufacture in second year two thousand one hundred thirty one. दोनों को ऐड किया हम लोगों ने, आया हमारा थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड सिक्स। तो यहाँ हम लोगों ने लिखा three thousand two hundred six cars company manufacture in the two years. आपका चैप्टर थ्री कंप्लीट हो चुका है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.